हेलो स्टूडेंट्स, आज डिस्कस करते हैं प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र। प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र मनुष्य और मादा एनोफिलीज के अंदर कंप्लीट होता है। जब संक्रमित मादा एनोफिलीज मनुष्य को काटती है तो प्लाज्मोडियम जीवाणु यानी कि स्पोरोजोइट्स, तो याद रखेंगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्पोरोजोइट के रूप में मनुष्य के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। यानी जैसे ही मच्छर काटेगा तो स्पोरोजोइट ब्लड में एंटर हो जाएंगे। स्पोरोजोइट संक्रामक रूप से ये धीरे धीरे बॉडी में फैलने लगते हैं और ये प्रारंभ के अंदर लीवर के अंदर एंटर करेंगे। तो याद रखेंगे स्पोरोजोइट की एंट्री कहाँ होती है, लीवर में। और इसके बाद पहुंच जाते हैं आरबीसी में। लीवर में ये अपना खाना खा करके खुद को हेल्थी बना लेते हैं। यानी स्पोरोजोइट पहले कैसे होते हैं, बिल्कुल ऐसे स्पाइरल टाइप से, लेकिन बाद में वो हेल्थी हो जाते हैं और उसके बाद वो पूरी बॉडी में आरबीसी को खाना स्टार्ट करते हैं, जिससे आरबीसी जो है वो फट जाती है। आरबीसी के फटने के साथ एक विषैला पदार्थ रिलीज़ होता है जिसे अपन हीमोजोइन कहते हैं। तो नोट करेंगे हीमोजोइन। इस पदार्थ के रुधिर में मुक्त होते ही यह मनुष्य को आ, अपन देख सकते हैं यहाँ पर जाड़ा, कपकपी यानी फीवर आना स्टार्ट हो जाता है, बुखार आना शुरू हो जाता है। जब मादा एनोफिलीज मच्छर किसी संक्रमित मनुष्य को काटती है तब परजीवी उसके शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, यानी ये वाला साइकिल तो रहा मनुष्य के अंदर, और उसके बाद जब दोबारा से मादा एनोफिलीज जब किसी संक्रमित व्यक्ति को काटेगी तब उसके अंदर वापस से वो जो स्पोर्स है वो चले जाते हैं, यानी वो स्पोर्स की फॉर्म चेंज हो जाती है, जिसमें अपन कह सकते हैं गैमीट्स की फॉर्मेशन होती है, यानी मेल और फीमेल गैमीट बनते हैं जो उस मादा एनोफिलीज की बॉडी में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट उसके आगे जो फ्यूज़न होगा मेल और फीमेल का वो एनोफिलीज मॉस्किटो के अंदर होगा और उसके बाद उनकी संख्या बढ़ती रहती है और वहाँ पर उकाइनीट, ओसिस्ट और उसके बाद में स्पोरोजोइट बनते हैं, जो स्पोरोजोइट मादा एनोफिलीज की लार में जमा हो जाते हैं और फिर ये स्वस्थ मनुष्य को काटती है तो इससे ये साइकिल वापस से शुरू हो जाता है। इसे हम डायग्राम से समझ सकते हैं। मादा एनोफिलीज मॉस्किटो जब किसी हेल्थी पर्सन को काटता है तो उसके अंदर इसके जो स्पोर्स होते हैं वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं और ये लीवर में पहुंचते हैं। तो आप देख सकते हैं डायग्राम में लीवर में पहुंचकर ये ग्लाइकोजन को खाना शुरू करते हैं और उसके बाद में इसकी बहुत सारी अलग अलग स्टेजेस आती हैं, जिसमें अपन कह सकते हैं amoeboid stage, rosette ring stage, और उसके बाद में ये अपने नर और मादा युग्मक बनाते हैं। यानी इतना जो है ये सारा मनुष्य की बॉडी में चलता है। और उसके बाद में जब कोई मादा एनोफिलीज किसी संक्रमित मनुष्य को काटेगी तो ये नर और मादा युग्मक की अवस्थाएँ जो है मच्छर के अंदर जाकर ये फ्यूज़न करती है। तो नर और मादा युग्मक जब फ्यूज़न करते हैं तो मच्छर की बॉडी के अंदर ये अलग-अलग स्ट्रक्चर्स बनाना शुरू करते हैं, जैसे उसिस्ट, उकाइनिट, और उसके बाद में ये स्पोरोजोइट में कन्वर्ट होकर लार ग्रंथि यानी लाला ग्रंथि जो लिखा है वो सलाइवरी ग्लैंड्स है, तो सलाइवरी ग्लैंड में जाकर ये इकट्ठा हो जाते हैं। तो लाखों की संख्या में ये दोबारा से डेवलप हो जाते हैं। तो इस तरीके से इनका लाइफ साइकिल जो है वो मादा एनोफिलीज और मनुष्य के थ्रू कंप्लीट होता है।